Good morning friends, this is MD Wasim, welcome to my channel Wasim Academy. Friends, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि दोबारा टेट इम्तहान लेने की तजवीज़। जो लोग इस बार एग्ज़ाम में क्वालिफाई नहीं कर पाए तो उसके लिए एक अच्छा न्यूज़ है कि इस साल के आखिरी में फिर दोबारा टेट होने का इम्कान है। जैसे कि आप लोग ये पेपर का एक शॉर्ट कटिंग है, इसमें ऊपर में लिखा हुआ है इस साल के आखिरी में दोबारा टेट इम्तहान की तजवीज़। Kolkata S N B TET इम्तहान के नताइज के ऐलान के दिन जुम्मा को ही प्राइमरी बोर्ड एजुकेशन के चेयरमैन गौतम पाल ने ऐलान किया है कि इस साल के आखिरी में यानी टेट 2023 में एक और टेट का भी इम्तहान हो सकता है। इन्होंने ये भी कहा कि बोर्ड के एक साल में दो बार टेट का इम्तहान होना चाहिए, लेकिन ये फ़ैसला सिर्फ काउंसिल के हाथ में नहीं है। इसके बाद इसमें बताया जा रहा है कि साल में दो बार टीईटी इम्तहान के मामले पर सवालात उठाए जा रहे हैं, जबकि तकर्रुरी ही नहीं हो रही है। सिर्फ इम्तहान ही हो रहे हैं लेकिन अपॉइंटमेंट्स नहीं हो रही है। तो इम्तहान देने वालों की तादाद में भी इजाफ़ा होगा। ताहम गौतम पाल का कहना है कि मुकम्मल अमल को मानते हुए सब कुछ किया जाएगा। टीईटी इम्तहान के इम्कान के बारे में बात करने के बाद भी इन्होंने दोबारा इम्तहान की कोई तारीख़ नहीं बताई। ठीक है, तो इम्तहान में भी इस साल के आखिरी में दिसंबर तक होने के चांसेस है। काउंसिल के जो सदर है, टेट इम्तहान के लिए हमें महकमा तालीम की तजवीज़ देना पड़ती है। ठीक है, एजुकेशन मिनिस्ट्री में पूछा जाता है क्योंकि इम्तहान काउंसिल लेता है लेकिन इंतज़ामी या साख्ती सहूलियात हुकूमत की तरफ से फ़राहम की जाती है। पहले एडहॉक कमेटी का मशवरा लेंगे, इसके बाद महकमा तालीम के पास तजवीज़ भेजेंगे। महकमा की इजाज़त मिलने के बाद तारीख़ का ऐलान किया जाएगा। अगर टेट का इम्तहान 2023 में मुनक़िद होता है तो यह साल के दूसरे पंद्रह दिन में पूरे अमल के तहत किया जाएगा। तो इस इस खबर से यही समझ में आ रहा है कि इस साल के आखिरी में दोबारा टेट का इम्तहान हो सकता है। तो जो लोग पास नहीं कर पाए तो आप लोग अपने को अच्छी तरीके से प्रिपेयर कर लीजिए, क्योंकि अभी आप लोग के हाथ में टाइम है आठ से नौ महीना। और जिन्होंने पास कर लिया टेट का एग्ज़ाम, उन लोगों के लिए बहुत बहुत मुबारकबाद, और आप लोग इंटरव्यू का प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends, thanks.